एक तरह से लास्ट एडजस्टमेंट कह सकते हो, that is आपका मैनेजर कमीशन। ठीक है, ये सबसे लास्ट एडजस्टमेंट है। और चलो, मैंने हालांकि पहले लिख दिया था लेकिन दोबारा बता देते हैं। देखिए अगला एडजस्टमेंट है commission to manager. अब जब commission to manager होगा ना, तो commission on net profit before charge commission होगा या फिर होगा आफ्टर चार्ज। ठीक है, अगर आपका बिफोर चार्ज कमीशन हुआ तो आपका फॉर्मूला होगा commission is equal to net profit into में अगर जो भी रेट दे रखा है रेट बटे में 100। लेकिन अगर आफ्टर चार्ज हुआ तो ऐसे सिचुएशन में फॉर्मूला लगाते हैं हम commission is equal to rate, sorry commission is equal to net profit into में रेट डिवाइडेड बाय 100 प्लस में रेट। ठीक है, अब इसको एक एग्जांपल से समझ लेते हैं सर ये है क्या। देखिए देखिए जैसे आपके सामने मैंने एक P&L बनाया, ठीक है, और मेरा जीपी दे दिया मैंने सपोज 10,000, और इधर कुछ खर्चे हैं, सपोज करो सैलरी दे दिया, और सैलरी दे दिया मैंने 1,000। तो नाउ आपके पास ना यहाँ पे नेट प्रॉफिट निकाल सकते हो, और आप नेट प्रॉफिट लिखना नहीं है, कहीं बाहर निकाल लो आप नेट प्रॉफिट। अब नेट प्रॉफिट जो आया that is 9,000 आ गया, है ना। तो अगर बिफोर चार्ज हुआ, इन केस मैं मान लेता हूं 10% रेट है, अगर बिफोर चार्ज है बिफोर चार्ज 10% रेट है, तो ऐसे सिचुएशन में क्या करोगे? ऐसे सिचुएशन में करोगे commission is equal to 9000 into में 10 बाय 100 that is 900। ठीक है, अब ये 900 रुपीज कमीशन यहां दिखाओगे। अब फाइनल प्रॉफिट अब निकालना होगा आपको, फाइनल प्रॉफिट, क्योंकि कमीशन भी एक प्रकार का खर्चा ही है और खर्चा है तो P&L के डेबिट में होना चाहिए, तो हम ऐसा नहीं है कि डायरेक्टली लिख देंगे, तो पहले निकालेंगे। अब जो प्रॉफिट आएगा that is हमारा 8100, ये वाला नेट प्रॉफिट माना जाएगा, और ये नेट प्रॉफिट कहाँ ऐड ऑन हो जाएगा? हमारे कैपिटल में ऐड हो जाएगा। समझ रहे हो बात, कहाँ ऐड हो जाएगा? हमारा कैपिटल में जाके इसको ऐड कर देंगे। ठीक है, ये किसका था केस, और इसके दो एंट्री होगा, क्योंकि आपको पहले से ये कमीशन पता था या नहीं पता था? नहीं पता था, क्योंकि निकाला है, और जब पहले से आपको नहीं पता था तो आपने पेमेंट भी नहीं किया होगा, इसका मतलब ये आउटस्टैंडिंग भी रहा होगा, तो ये एक दूसरे जगह चला जाएगा, कहाँ पे सर? लाइबिलिटी साइड में। तो अगर बिफोर चार्ज वाला आपका केस बनता है तो आपने क्या करना है, बिफोर चार्ज वाले केस के अंदर सिंपली आपको दो जगह जाएगा ये एंट्री, कहाँ कहाँ जाना है आपका, एक चला जाएगा हमारा P&L के डेबिट साइड में, जैसे अभी मैंने दिखाया था आपको डेबिट साइड, और दूसरा चला जाएगा बैलेंस शीट के लाइबिलिटी साइड। ठीक है, बताइए कोई दिक्कत? अगर आफ्टर चार्ज हुआ, मान लीजिए इसी क्वेश्चन को मैं फिर से करता हूं और आफ्टर चार्ज के केस में मैं बताता हूं क्या होगा। अगर ये आफ्टर चार्ज हुआ तो थोड़ा सा अमाउंट भी बदल लेते हैं। ठीक है, इसको हम कर लेते हैं 1 लाख, मतलब 12,000 कर देते हैं, करेक्ट। ठीक है, और ये सब भी चेंज हो गया, फिर तो ये सब बदल गया। ठीक है, अगर आफ्टर चार्ज हुआ तो मैंने कहा 10% commission on net profit after charge commission. ठीक है, अब देखिए यहाँ पे क्या करेंगे हम, बहुत सिंपल सी बात है। यहाँ पे आफ्टर चार्ज के अंदर सबसे पहले आप नेट प्रॉफिट इंटरनली निकालिए, यहाँ लिखना नहीं है, तो 12 में से 1 जाएगा तो कितने बचेंगे, 11। तो हमारा नेट प्रॉफिट जो है 11 है। अब इस 11 के ऊपर कमीशन अप्लाई होगा, that is आपका 11,000, और आफ्टर चार्ज वाले केस में 10% था तो 10/110 हो जाएगा, that is आपका 1,000। अब कमीशन फिर से आएगा 1,000। अब नेट प्रॉफिट कितना आएगा सर, 10,000। ये नेट प्रॉफिट कैपिटल का पार्ट होगा और ये कमीशन फिर से दो जगह चला जाएगा हमारा, ठीक है। यानी अगर हम देखें ये कमीशन दो जगह कहाँ जाएगा सर, दो जगह जाएगा, एक चला जाएगा, मैंने यही करा है रेट बाय 1 + 100, एक चला जाएगा कहाँ पे हमारा, एक चला जाएगा P&L के डेबिट साइड और एक चला जाएगा हमारा बैलेंस शीट के लाइबिलिटी साइड। देखिए एक तरीके से लास्ट एडजस्टमेंट था, लेकिन विदाउट जीएसटी ना कंप्लीट नहीं होगा, जीएसटी तो करना पड़ेगा हमें, उससे वो कमीशन गिवन ही नहीं होगा। ये है मैनेजर कमीशन, तो फिर परसेंटेज देगा क्यों वो, सिर्फ ट्रायल बैलेंस में गिवन हो तो वो तो सिर्फ खर्चा है कमीशन, वो P&L के डेबिट में डाल देंगे बस, नहीं ठीक है। यहां तक कोई दिक्कत, क्लियर है सारा यहां तक?